सब्सक्राइब तु माई चानल बाई प्रेसिंग रेड बॉटन और क्लिक ओन दी बेल आइकेन फॉर नोटिफिकेशन आफ लिटेस्ट अफडेट्स बिक्रम सम्मत दुहाजार अंठाउन न जेट उन्नाइस काते का दिन राज परिवार का दस सदसेको हत्या भयो जसलाई दरवार हत्याकांडा का नाम नीचिनी छाँ नेपाली जनताले आधुने इतिमासके सबै भंदा नाटकिये र अकल्पनी घटना करूप माशने इवण दिपेंद्राले राजा पिरेंडर, राणी विशर्य, अधिराज कुमारी शुरूती, निराजन विरविक्रम सहा, काका दिरेंद्र सहा, काकी सांती स्रधा, जैंती र स्रधाका पति कुमार खड का बिक्रम सहालाई गोली हानी मारे को हल्ला गरियो गुली हानी सके पची उवराज दिपेंद्राले अफिमाथिक गुली प्रहार गरीकु बताईयो और को दिन अस्पतालमा गंबीर्क हैते रहेका भनियेका युवराज दिपेंद्रालाई राजा घशना गरीयो इवराज दिपेंद्राको पनी जेट उन्नाईस गतेने हत्या भाईशा के गुछियो तर उनलाई अठाट राजा गशना गरेर हत्या को दोस उनेको थापलोमा थोपरने को सेज गरीयो उनका काका अधिराज कुमार ज्यानेंद्रालाई नायवी अधिकार शुम्पियो राज परिवार का सवई सदस्यको सामुईक अंतिम संस्कार गरियो ग्यानेंद्राको श्रेंत्र पुनर हत्याकान्डामा राजा बिरेंद्र राणी ऐशरे इवराज धिराज दिपेंद्र अधिराज कुमारी निराजन, अधिराज कुमारी स्तुरूती, अधिराज कुमार धिरिंद्र, ततकालीन अवस्तामा अधिराज कुमार को पत खुशियेका, अधिराज कुमारी सांती राजेलच मी, राजा बिरिंद्र की बहीनी, अधिराज कुमारी सारदा राजेलच मी, रा एक थी पिसिगरी अधिराज कुमारी सुभा राजा बिरिंद्र की बहिनी कुमारग तर शम्सेर अधिराज कुमारी सूरती का पती अधिराज कुमारी कोमल पची महा बडεια Gimer बड़ा महारानी स्रीमती केतकी चेस्ट राजा बिरिंद्र की बहीनी तथा काका की छोरी राजपत छोड़े की घायते भायका थिये। आयोग स्वेम ग्यानेंद्र लेने बनायका थिये। को विश्वास गुमाउदे गई रायका थिये। नेपाली जनाता मद्दे केही लायता पुरा वाउदेली वेवस्ता परतीने महो भंगा भायको महसुस भाय सकेको छिये। महावदी जनायुद्द एकपचे अरकुप्ति ब्रता मा थिय। नेपाली जनाता राजनेती केहरूर अप्सरकार लाय विश्वास करना सकी रहका थिये। विदेसी सक्ती रा ग्यानेंडर ले पने यो परिष्थिति लाय नजिक बाट निहाली रायका चिये। 25 बर्से राजचंत्र को हितियास मा राजा विदेंडर लाय तुलानात्प गुरूप मा उधारवादी राजा मा निंधिय। मावादी जने उद्धको समधान के इस बारे दर्बार मा दुई थरी मा थिये। एक थरी सक्ती नेपाली छेनार विदेसी सक्ती लियाएरा भाहे पने विद्रुहलाई दभाउनु पर्णे माने तवराख्था थिये। तेसमा पुर्वराजा गेनेंद्राने पर्मुख पात्र करूप मा थिये। इतिमासमा भीमदत्ता पंता लगायात का क्रांतिकारी अरुलाई बिदेसी सेना लियाएरे मारिये को थिय। तर बिरेंद्र चाई संभाद के माध्यमबाट रहाजनितिक समस्य को समधान चाहां थे। तेसका लागी उनले विद्रही मावदी संग अनुपचारिक संभाद को परिकिरिया समेत अगी बढायाया गा थिय। बिरेंद्र नेपाल का राजाहरू मद्दे जनता वी सबै भन्दा बड़ी लोग फिरिये थिय। उनी हिंचार स्तरव सत्त बात को पशे माथिये न। उनी राजा नियंत्री परजातंत्र को कुडा गर्द थे। राजा बिरेंद्र को उधार राजनितिक सोच का कारणने 2046 काते राजा कांग्रेस्ट रा बाम सक्ति बिच्तिर्पश्य सम्झुता संभव भाई कुथिय। उनी मावदी माथी सेना परिचलन गरेता देसमा गिरिये युदा थोपर्ना चाहादा इन्थी। ग्यानेंद्र सहाका लागे युनी इस्तु उचीत मौक थियो दरबार हत्यकंडा गरेरे भाईपने सत्ता को चाहभी आपनो हाथ मलीन उनी सफल भाई। जेर 22 कतेका दिन राजा दिपिंद्र को मिर्तु को अवचारी घुष्टाना गरियो रा ग्यानेंद्र नाया राजा गोशिटवाई। नाया राजा ग्यानेंद्र ले स्वर्भुच अदलत का प्रधान्या दिश्ट के सप्रसात उपाध्यार शभामुक तारानात रानावाट रहेको एक उच्छाइस तरिये चान्मीन समिती गठन गरी गठना का सम्धामा चान्मीन गर्ना आदिश दिये। ये खप्ता पची समिती ले राजालाई पर्तिवेदन प्रस्तुर गरियो रा तेसलाई सार्वजनिक बनिक गरियो। पर्तिवेदन मा लागो पदार्थर रक्सीले मातेका युवराज दिपेंद्र गठनामा दूसी रहेको निस्कर्च निकालिये गठियो। ग्यानेद्रके युजनामा पर्तिवेदन जारी गरनू परने पूर्व सर्ता आये पची ततकाली निकापा येमालेका बहाचाची बहादकुमा नेपालले चान्मीन समितीमा बश्न अस्विकार गरिका थिये। नया राजाले प्रासपारिक तरा गंबीर उतास बात्रवन युगता समारो मा दुस्रो पटक राजगत्य आरोन गरे। एक सधाबदी सम्मा नेपाल मा शासन गरेको राणा शासन लाए उखेनले भायेको आंदोलन को अंतीम चरण का रुप मा भाजे तिर्भुवनले भारत मा शरण लिदा साने रहेका उनी तेस्ताई किसिम को समारो पशी राजगत्य मा बशे का थिये। देहजार अंठाउनना जेट 22 कते ग्यानेंद्राले तुस्रो पटक सत्तारोन गरेका थिये। अपरहन गरे, देश मा संकाट काल लागो गरे। अपरहन जेट 25 कते को समिधान शबा बशेकले रास्तंत्र लाई सधाहका लागे विदा गरे। तेस पाचे उनलाइन निर्मल निवाज पठाईयो। तरा तेती भयाना खत्याकंडा घटाउने ग्यानेंद्रा माती दल हरुले थब कारवाई गर्ना चाहिनान। तेसको पर्तचे फाईदा उठाऊँदे पुर्वा राजाले बेलाबकत रास्तंत्र पुनर स्थापना का लागी देशी विदेशी सक्ति संग सम्सर्गा करदे आये काचन। पचिलो पटक भारत को लोक्षवा निवाचन पचे पुर्वा राजा ग्यानेंद्रा ले आखुनो सक्रियता बढ़ाउना धाले काचन। राजनेतिक दल हरुले जुशासन को पर्तियाभूद गर्ना न सक्था बेथिती रा वश्चाचार पर देजान्दा नागरिक मा निराजा बना थाले कुषा। मिदीशी सक्तिको साथ पर्तिपशिको माउनता, विद्रहई सक्तिको उपयक को मनेस्तिती रा जनता को निराज को लाब उठाउना पुर्वा राजाले प्रेत्न गर्ना धाले कशन। तर आफना दाजु भाउजुर परिवारने सखा पारने पुरुबा राजा गानेंदरले जेस्टा जन्ता को चिंता लेलां दरवार हत्याकंडा को अठारा बर्शा नपुग दे नागरिक ले तित्रू नर संभार भुलना सकलां नागरिक दलहरू पर्ति जटे शुगे आकरमाग देखिये पने गरतंत्र को बिकल्प तान साइ बेवस्ता उना सक्थे ना 21. सताब्धी मा शामन्ती तान साइ बेवस्ता विश्व में समाःप्ता भई सक्यको भेला नेपाल मा राज्त तंत्र को प्रुनस्तापना केबल कलपना मात्र हुना सक्षा यू लेक आमिले lookparty.com अनलाइन बाट दियेका हूं